नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हमारा जो चैप्टर चल रहा था कंपाउंड प्रोपोर्शन यानी कि मिश्र समानुपात, उसी को आगे करेंगे। इससे पहले वाले वीडियो में इसके जो नौ उदाहरण थे, नौ एग्जाम्पल थे, उनको हम लोगों ने सॉल्व कर लिया था। अब हम प्रश्नावली की तरफ बढ़ते हैं। तो प्रश्नावली चौदह ए के जो भी प्रश्न हैं उन पर बात करेंगे। एक फार्मूला बताया था M one D one H one upon W one R one equal to M two D two H two upon W two R two. वो फार्मूला आपको याद हो गया होगा और अब आप जो है उस फार्मूले का यूज करना आप सीख गए होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर पहला देखिए, बारह पुरुष एक कार्य को चौबीस दिन में करते हैं, बारह पुरुष एक कार्य को चौबीस दिन में करते हैं, ठीक है। क्या कह रहा है, आठ पुरुष इस कार्य को कितने दिन में करेंगे? हमने कहा आठ पुरुष इस कार्य को एक दिन में कर लेंगे। काट दीजिए, बच्चों वाला सवाल था, आठ तिया चौबीस, एक बराबर बारह तिया छत्तीस, तो छत्तीस दिन में हो जाएगा। आगे देखिए प्रश्न नंबर दो, कुछ सवाल सिंपल भी हैं, कुछ सवाल अच्छे भी हैं जो समझने वाले हैं। प्रश्न नंबर दो देखिए, 120 मजदूर किसी कार्य को 15 दिन में करते हैं, 120 मजदूर किसी कार्य को 15 दिन में करते हैं। आगे बोला गया है इसी कार्य को 10 दिन में अगर समाप्त हो, 10 दिन में अगर समाप्त करने हैं तो कितने मजदूर लगाने होंगे? तो हमने कहा एक मजदूर लगाने होंगे, अगर 10 दिन में समाप्त करना है तो जीरो से जीरो, पंद्रह बारह का गुणा होता है 180, वही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर तीन की तरफ। प्रश्न नंबर तीन कह रहा है अठारह बच्चे एक कार्य को बारह दिन में समाप्त करते हैं, तो अठारह बच्चे एक कार्य को बारह दिन में समाप्त कर देंगे। आगे बोला गया इसी कार्य को आठ दिन में समाप्त करने के लिए कितने बच्चे लगाने होंगे? इसी कार्य को अगर आठ दिन में समाप्त करना है तो कितने बच्चे लगाने होंगे? काट दीजिए, देखिए दो चौके आठ, दो छंगे बारह, और काट दीजिए दो तिया छः, दो दूनी चार, दो से दो नेम अठारह, नौ तिया सत्ताईस, तो आपका आंसर आ जाएगा सत्ताईस। ठीक है, ऑप्शन डी। तो प्रश्न नंबर तीन का ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर चार की तरफ बढ़ते हैं। सिंपल सिंपल से सवाल हैं। छप्पन व्यक्ति किसी कार्य को चौबीस दिन में करते हैं, कितने व्यक्ति हैं? छप्पन व्यक्ति। तो छप्पन व्यक्ति किसी कार्य को चौबीस दिन में करते हैं। आगे बोला गया है बयालीस व्यक्ति इसी कार्य को कितने दिन में समाप्त कर देंगे? तो बयालीस व्यक्ति मान लीजिए एक दिन में कर देंगे, काट दीजिए, सात छंगे बयालीस, सात अट्ठे छप्पन, छः चौके चौबीस, तो आपका निकल के आ जाएगा आठ छंगे अड़तालीस, यानी कि अड़तालीस आपका आंसर आ जाएगा, अड़तालीस दिन में समाप्त कर देंगे। ठीक है, प्रश्न नंबर पाँच देखिए। प्रश्न नंबर पाँच है, एक कैंटीन में एक सप्ताह के लिए 238 किलोग्राम चावल की आवश्यकता है हो, एक सप्ताह के लिए यानी सात दिन के लिए कितना चाहिए? 238, वेट नीचे रहेगा 238 किलोग्राम चावल की आवश्यकता हो, तो उनचास दिन के लिए कितना चावल? तो उनचास दिन के लिए एक्स चावल, काट दीजिए, सात सतह उनचास, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, सात अट्ठे छप्पन की छः, सात तिया इक्कीस, पाँच छब्बीस की छः, सात दूनी चौदह, दो सोलह, सोलह सौ छाछठ किलोग्राम चावल की आवश्यकता होगी। इस ऑप्शन में आपका ऑप्शन ई हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। प्रश्न नंबर छः देखिए, दस नल जिनमें से एक ही दर से पानी प्रवाहित है, दस नल हैं, एक ही दर से पानी प्रवाहित है, ठीक है। एक टंकी को 24 मिनट में भर सकते हैं, अच्छी बात है, 24 मिनट में भर सकते हैं। यदि दो नल खराब हो गए, दस नल थे, दो नल खराब हो गए, यानी कि आठ अभी भी काम कर रहे हैं, शेष नल इस टंकी को भरने में कितना समय लेंगे? शेष नल आठ हैं, भरने में हमने मान लिया एक समय लेंगे, एक जो भी आपको दे रखा हो घंटे मिनट एक मिनट लेंगे। काट दीजिए, आठ तिया चौबीस, दस तिया तीस, तो कितना समय लेंगे? तीस मिनट। यही आपका आंसर आ जाएगा प्रश्न नंबर सात। अगला सवाल देखिए प्रश्न नंबर आठ, सॉरी प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात क्या कह रहा है? एक बाल्टी का चार बटे पाँच भाग एक मिनट में भरा जाता है, समय ऊपर रहता है और जो काम है वही हमारा चार बटे नौ है। चार बटे नौ भाग एक मिनट में भरा जाता है। अब आगे क्या कह रहा है? आगे कह रहा है शेष भाग भरने में कितना समय लगेगा? हमने मान लिया एक समय लगेगा शेष भाग भरने में। अब वो शेष भाग कितना है, क्योंकि पूरा एक भाग हम एक मानते हैं, पूरा भाग को क्या मानते हैं? एक। तो शेष भाग निकालने के लिए एक में से एक में से आपको चार बटे नौ घटाना पड़ेगा, तो आपके पास आ जाएगा पाँच बटे नौ। जो पाँच बटे नौ आएगा वही तुम्हारा शेष भाग होगा पाँच बटे नौ। ठीक है, बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये इधर चला आएगा पाँच बटे नौ, ये इधर चला आएगा चार बटे नौ इंटू एक्स, नौ से नौ कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू आपको निकल के आ जाएगी पाँच बटे चार। तो ये आपका समय निकल के आ जाएगा, क्या आया? पाँच बटे चार मिनट, यानी कि ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला देखिए प्रश्न नंबर आठ, एक पानी की टंकी का तीन बटे सोलह भाग पंद्रह मिनट में, पंद्रह मिनट में कितना? तीन बटे सोलह भाग। बराबर में क्या बोला गया है? बाकी टंकी कितनी देर में भर जाएगी? हमने मान लिया बाकी टंकी एक मिनट में भर जाएगी। अब बाकी टंकी कितनी है वही तो निकालनी है, तो पूरा हम मानते हैं एक, तो एक में से हम तीन बटे सोलह को घटा देंगे, जो निकल के आएगा वही हमारी बाकी टंकी रहेगी, तो आ जाएगा तेरह बटे सोलह। ठीक है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये इधर जाएगा तो पंद्रह इंटू तेरह बटे सोलह, ये इधर जाएगा तीन बटे सोलह इंटू एक्स, सोलह से सोलह चला जाएगा, तिपचे पंद्रह, तेरह पंचे पैंसठ। ठीक है, तेरह पंचे पैंसठ मिनट में जो है शेष टंकी भर जाएगी। अगला देखिए प्रश्न नंबर नौ, एक आदमी किसी काम को एक दिन में पूरा करता है, एक आदमी किसी काम को एक दिन में पूरा करता है, कोई बात नहीं। आगे पाँच आदमी मिलकर, पाँच आदमी मिलकर, पाँच आदमी मिलकर इससे पाँच गुने कार्य को कितने समय में पूरा करेंगे? कितने समय में? हमने मान लिया एक समय में पूरा करेंगे, पर पाँच गुने कार्य को अब कार्य नीचे रखेंगे, अगर एक यहाँ पर लोगे कार्य तो कितना गुना, पाँच गुना सवाल पूछ रहा है, पाँच गुने कार्य को, तो यहाँ पर क्या रखना पड़ेगा? पाँच। इस ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो ऐसे समझ लीजिए, हमने कार्य जो है काम एक्स माना है, इस कंडीशन में कह रहा है इससे पाँच गुने काम को, यानी कि पाँच एक्स काम को, समझ रहे हैं ना। बस इसको सॉल्व कर लीजिए, ये सब कट जाएगा पाँच से पाँच, तो एक्स की वैल्यू एक निकल के आ जाएगी। यही आपका आंसर आ जाएगा प्रश्न नंबर नौ का, एक दिन। ठीक है, चलिए आगे बढ़िए प्रश्न नंबर दस। एक कैंप में भाग लेने वाले 1600 व्यक्तियों के लिए 60 दिन की खाद्य सामग्री थी, 1600 व्यक्तियों के लिए 60 दिन की खाद्य सामग्री थी। ठीक है, आगे बोल रहा है परंतु इस कैंप में केवल 1200 व्यक्ति भाग लें, केवल 1200 अगर व्यक्ति भाग लें तो बोल रहा है खाद्य सामग्री कितने दिन में समाप्त हो जाएगी, हमने मान लिया एक दिन में समाप्त हो जाएगी। बस इसको सोल्व कर लीजिए, दो जीरो से दो जीरो चला जाएगा, बारह पंचे साठ, सोलह पंचे अस्सी, तो अस्सी दिन में समाप्त हो जाएगी। यही इसका आंसर आ जाएगा। देखिए प्रश्न नंबर दस का ऑप्शन सी। अगला देखिए प्रश्न नंबर ग्यारह, एक किले में 150 सैनिकों के लिए 50 दिन के भोजन का प्रावधान था। 150 सैनिकों के लिए कितने दिन का प्रावधान था? 50 दिनों के लिए। 150 सैनिकों के लिए 50 दिन का जो है भोजन का प्रावधान था। पर यहाँ से आपको भोजन निकालना हो तो आप कैसे निकालेंगे? आप कहेंगे इसका हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, बस वही तो आपको करना है। टोटल भोजन हमने निकालना हो तो इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि पंद्रह पना पचहत्तर सौ भोजन है। समझ रहे ना? जब काम और समय में पढ़ रहे थे तब भी तो यही करते थे टोटल काम निकालने के लिए। तो यहाँ पे हमें टोटल भोजन निकालना है तो टोटल भोजन हमारे पास आ जाएगा पचहत्तर सौ। अब सवाल क्या कह रहा है, आगे पढ़िए सवाल को। बीस दिन बाद पचास सैनिक किले को छोड़कर छोड़ गए। बीस दिन बाद, तो बीस दिन तक पचास सैनिकों ने, बीस दिन बाद पचास सैनिक छोड़कर गए ना, इसका मतलब आप समझ रहे हैं, इसका मतलब ये हुआ बीस दिन, बीस दिन तक ये डेढ़ सौ ने खाना खाया होगा। समझ रहे हैं ना मेरी बात को? बीस दिन तक ये डेढ़ सौ सैनिकों ने खाना खाया होगा, इसके बाद छोड़कर गए ना सैनिक, तो वो बीस दिन में कितना खा लिया होगा निकाल लीजिए, इसमें इसका मल्टीप्लाई कर देंगे, तीन हज़ार आपका आ जाएगा। तीन हज़ार क्या आया, ये लोग खा चुके हैं। अब इसके बाद आपके पास भोजन कितना बचा है, पैंतालीस सौ। पैंतालीस सौ को कितने लोग खाएंगे, कितने सैनिक खाएंगे, क्योंकि सैनिक कितने जा चुके हैं, सैनिक जो हैं पचास सैनिक जा चुके हैं, टोटल एक सौ पचास सैनिक थे, यानी कि सौ सैनिक अभी आपके पास बचे हैं। वो जो है इस खाने को कितने दिन में खाएंगे, पैंतालीस दिन में। वही आपका आंसर आ जाएगा। तो ठीक है, अच्छा सवाल था, आपको समझ में आ गया होगा। चलिए आगे देखिए प्रश्न नंबर बारह, इक्कीस जिल्द साज, इक्कीस जो हैं जिल्द साज क्या करते हैं, चौदह सौ पुस्तकों की जिल्द, चौदह सौ पुस्तकें जो हमारा काम है, चौदह सौ पुस्तकों की जिल्द जो है पंद्रह दिन में कर देते हैं। आगे बोला गया आठ सौ पुस्तकों की जिल्द, आठ सौ नीचे रहेगा जो कि हमारा काम है, आठ सौ पुस्तकों की जिल्द बीस दिन में तैयार करने के लिए, बीस दिन में तैयार करने के लिए कितने जिल्द साज चाहिए, हमने कहा एक जो है जिल्द साज चाहिए। ठीक है, बस इसको कट दीजिए, आ जाएगा आपका, जीरो से जीरो चला जाएगा। और काट दीजिए, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस, दो सत्ते चौदह, सात तिया इक्कीस, पाँच तियो पंद्रह, तो एक से बराबर नौ। तो यही आपका आंसर आ जाएगा प्रश्न नंबर बारह, नौ। चलिए आगे देखिए प्रश्न नंबर तेरह, साठ आदमी चौदह दिन में, साठ आदमी चौदह दिन में 280 किलोग्राम चावल खा जाते हैं। 280 किलोग्राम चावल का उपभोग करते हैं। 30 आदमी कितने दिन में, 30 आदमी कितने दिन में, हमने कहा एक दिन में 120 किलोग्राम चावल का उपभोग करेंगे। जीरो से जीरो काट दिया हमने, छः दूनी बारह, छः पंचे तीस, दो से चौदह, चौदह से चौदह, बारह पंचे साठ, एक्स की वैल्यू बारह, वही हमारा आंसर। ठीक है, तो यही आपका आंसर आ जाएगा। प्रश्न नंबर कौन सा था? तेरह। तो ये क्या आया? बारह दिन। चलिए आगे देखिए, प्रश्न नंबर चौदह देखिए, यदि बारह बढ़ई प्रतिदिन छः घंटा, बारह बढ़ई प्रतिदिन छः घंटा कार्य करके चौबीस दिन में, चौबीस दिन में कितनी कुर्सियाँ? चार सौ साठ कुर्सियाँ हमारा काम होगा जो कि बनाते हैं। अठारह बढ़ई प्रतिदिन, अठारह बढ़ई प्रतिदिन आठ घंटे कार्य करके, आठ घंटे कार्य करके छत्तीस दिन में, छत्तीस दिन में कितनी कुर्सियाँ बनाएंगे? हमने कहा एक कुर्सियाँ बनाएंगे। काट दीजिए, देखिए छः छः रंगे छत्तीस हो जाएगा, छः चौके चौबीस हो जाएगा, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, चार दूनी आठ, दो से दो चला गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक्स बराबर तीन का इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा, तीन की जीरो जीरो, तिछा के अठारह की आठ, तिचौ के बारह एक तेरह, तेरह सौ अस्सी कुर्सियाँ बनाएंगे। ऑप्शन डी आपका चला जाएगा। अगला देखिए प्रश्न नंबर पंद्रह, सात आदमी किसी कार्य को बारह दिन में पूरा करते हैं। सात आदमी किसी कार्य को बारह दिन में करते हैं, अच्छी बात है। आगे बोला गया है इससे दुगने कार्य को, अगर कार्य यहाँ पर एक है तो यह कार्य यहाँ पर कितना हो गया? दूना हो गया, या यहाँ एक्स मान लीजिए, यहाँ टू एक्स मान लीजिए, बात वही है। ठीक है, उससे दुगने कार्य को आठ दिन में पूरा करने के लिए, आठ दिन में पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त आदमियों की, यहाँ से आपको सवाल में पकड़ना है, कितने अतिरिक्त आदमियों की आवश्यकता होगी। तो इससे पहले कितने आदमी थे? सात आदमी थे। कितने अतिरिक्त? हमने मान लिया सात प्लस एक्स, एक्स जो है अतिरिक्त आदमियों की आवश्यकता होगी। अगर आप टोटल एक्स मान लेंगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, सवाल तब भी लग जाएगा, लास्ट में हम सात घटा देंगे। ठीक है, तो सवाल के अनुसार चलेंगे तो आपको समझने में आसानी होगी। काट दीजिए, दो चौके आठ, चार तियो बारह, तो सात प्लस एक्स बराबर इक्कीस, तो एक्स बराबर आ जाएगा चौदह। इतने अतिरिक्त व्यक्तियों की आवश्यकता होगी चौदह। प्रश्न नंबर पंद्रह लग चुका है। अगला देखिए प्रश्न नंबर सत्रह देखिए, अठारह व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटे कार्य करके, अठारह व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटे कार्य करके एक छोटे सभा भवन को तीस दिन में बना देते हैं। छोटे सभा भवन को तीस दिन में बना देते हैं। इस सभा भवन की तुलना में सोलह गुना बड़ा, ये अगर एक है तो ये सोलह गुना बड़ा है, ठीक है, कार्य की बात कर रहा है, तो यहाँ एक्स मान लीजिए, यहाँ सोलह एक्स कर लीजिए, तब भी कोई दिक्कत नहीं, तरीका यही है। प्रतिदिन छः घंटे कार्य करके सत्ताईस दिन में, प्रतिदिन छः घंटे कार्य करके सत्ताईस दिन में बनाने के लिए कितने व्यक्तियों की आवश्यकता होगी? हमने कहा एक्स व्यक्तियों की आवश्यकता होगी, काट दीजिए तो ये किससे कटेगा? देखिए नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, तीन से ये कट जाएगा, तीन दूनी छः, ये दो से दो तिया छः, दो अट्ठे सोलह, और तीन से ये दस बार में चला जाएगा। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, देखिए दो दूनी चार, आठ चौके बत्तीस, तीन सौ बीस आपका आंसर आ जाएगा। देखिए तीन सौ बीस आ रहा है, तीन सौ बीस ऑप्शन ए में आ रहा है, तो यही आपका आ जाएगा, सिर्फ कैलकुलेशन करना था। अगला देखिए प्रश्न नंबर अठारह, पाँच किलोमीटर लंबी सड़क को सौ दिन में बनाने हेतु दो सौ अस्सी मजदूर लगाए हैं। पाँच किलोमीटर लंबी सड़क को, ठीक है, सौ दिन में बनाने हेतु दो सौ अस्सी मजदूर लगाए, किंतु अस्सी दिन बाद ज्ञात हुआ कि साढ़े तीन किलोमीटर लंबी, तीन से एक बटे दो का मतलब साढ़े तीन ही तो हुआ, साढ़े तीन किलोमीटर लंबी सड़क बनी है। कार्य को निर्धारित अवधि में पूरा करने हेतु तो अब और कितने लोगों की ज़रूरत है? तो देख लीजिए इसमें क्या क्या दिया गया है। बोला गया अस्सी दिन बाद ज्ञात हुआ, यानी कि अस्सी दिन तक कितनों लोगों ने कार्य किया, अस्सी दिन तक दो सौ अस्सी मजदूर लगे रहे। तो आप लगा दीजिए दो सौ अस्सी मजदूरों ने कितने दिन तक, अस्सी दिन तक कार्य किया होगा, समझ रहे हैं ना। अब दो सौ अस्सी मजदूरों ने अस्सी दिन में कितनी बनाई दीवार, दीवार बनाई साढ़े तीन किलोमीटर, साढ़े तीन किलोमीटर। टोटल हमें पाँच किलोमीटर बनानी है, समझ रहे हैं ना। आगे देखिए दूसरी कंडीशन में अब बोल रहा है, सवाल कह रहा है कि सवाल में क्या कह रहा है, कार्य को निर्धारित अवधि में पूरा करने हैं तो अब और कितने लोगों की ज़रूरत होगी। 280 ऑलरेडी कार्य कर रहे थे तो हमने मान लिया 280 प्लस एक्स, यानी एक्स एक्स्ट्रा लोगों की ज़रूरत होगी कार्य को समय पर पूरा करने के लिए। अब समय पर पूरा करने का मतलब क्या हुआ, कितने दिन का ठेका लिया था, सौ दिन में बनाना था, अस्सी दिन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, बचे कितने दिन है, बीस दिन, क्योंकि समय पर पूरा करना है ना। अब दीवार कितनी बची है, डेढ़ किलोमीटर, टोटल पाँच किलोमीटर ही तो बनानी है। तो बस इसको सोल्व कर लीजिए, पॉइंट से पॉइंट ये चला जाएगा, ये काट दीजिए, पाँच तीन पंद्रह, पाँच सत्ते पैंतीस, सात चौके अट्ठाईस, बीस से काट दीजिए, बीस दूनी चालीस, तो ये तीन अभी बचाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, आठ दूनी सोलह, सोलह तीन अड़तालीस, यानी कि चार सौ अस्सी बराबर दो सौ अस्सी प्लस एक्स, तो एक्स की वैल्यू आपको निकल के आ जाएगी दो सौ। तो दो सौ अतिरिक्त व्यक्ति लगाने होंगे अगर काम को समय पर पूरा करना है। अगला देखिए प्रश्न नंबर उन्नीस, प्रश्न नंबर उन्नीस में क्या कहेगा रहा है, तीन आदमी अथवा छः लड़के एक काम को चालीस दिन में पूरा करते हैं। अब चाहे तीन आदमी आप काम पर लगा दीजिए, चाहे छः लड़के लगा दीजिए, एक काम को चालीस दिन में पूरा करते हैं। अब सवाल क्या कह रहा है, छः आदमी तथा आठ लड़के इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे। तो ये सवाल चाहे आप दूसरे मेथड से लगा सकते हैं, जो हमने काम समय में पढ़ा था, उससे भी आप लगा सकते हैं। देखिए बोला कि तीन आदमी अथवा छः लड़के, तीन आदमी या छः लड़के, आदमी को मैन से लड़के को बॉय से लिख दिया। अब ये दोनों कितने दिन में, चालीस दिन में करते हैं, तो हमने चालीस से गुणा कर दिया, समझ रहे हैं ना, दोनों में दोनों से गुणा कर देंगे तो यहाँ से एक रेशियो निकल के आएगा। <clears throat> क्या निकल के आएगा, तीन एम बराबर छः बी, तो एम अपान बी बराबर आ जाएगा छः बटे तीन, यानी कि दो अनुपात एक। तो ये इसकी कार्य क्षमता आ गई, ये इसकी कार्य क्षमता आ गई। सवाल में आपसे क्या पूछा गया है, छः आदमी तथा आठ लड़के, तो छः आदमी तथा आठ लड़के, तो छः आदमी की आदमी की देखिए कार्य क्षमता दो है, तो छः दूनी कितना हो जाएगा, बारह, और बॉय की कितनी, लड़के की एक है, तो आठ एक आठ यानी कि आठ, तो एक बारह आठ बीस। ये हमें पता नहीं कितने दिन में करेंगे, हमने मान लिया एक्स, एक्स दिन में करते हैं, ठीक है। ये किसके बराबर करेंगे, कोई भी एक उठा लीजिए, यहाँ से आप काम निकाल लीजिए, कोई भी एक उठा लीजिए, तो यही हम उठा लेते हैं। देखिए छः, अब इसकी कार्य क्षमता बॉय की कितनी है, एक गुणे चालीस, बस इसको सॉल्व कर दीजिए, बीस एकन बीस, बीस दूनी चालीस, छः दूनी बारह, तो एक्स की वैल्यू आपकी बारह आ जाएगी, जो कि आपका आंसर होगा, ठीक है। तो इस सवाल को आप आसानी से लगा सकते थे अगर आपने कार्य समय पढ़ा होगा, उसी मेथड से लग जाता। चलिए प्रश्न नंबर बीस देखिए, यदि पांच आदमी अथवा सात महिलाएं प्रतिदिन बावन सौ पचास रुपये कमाती हैं, बोला है पांच आदमी या कितनी महिलाएं हैं, सात महिलाएं, ये प्रतिदिन जो हैं बावन सौ पचास रुपये कमाती हैं, तो सात आदमी और तेरह महिलाएं प्रतिदिन कितना धन कमाएंगी। एक बात बताइए, पांच महिलाएं काम पर लगाई है या सात जो सॉरी पांच मैन या सात वुमेन काम पर लगाइए, ये क्या करते हैं, प्रतिदिन जो है बावन सौ पचास रुपये कमाते हैं। तो इसका मतलब ये नहीं हुआ पांच आदमी जो है, पांच आदमी कितने कमाते हैं प्रतिदिन, बावन सौ पचास, तो एक आदमी एक दिन में कितना कमाएगा, आप कहेंगे पाँच का भाग दे देंगे, तो दे दीजिए, पाँच एकन पाँच, पचम पच्चीस, एक आदमी एक दिन में एक हज़ार कमाएगा, यही तो इसका मतलब है ना, पांच आदमी एक दिन में बावन सौ कमाते हैं। इसी प्रकार सात महिलाएं जो हैं कितना कमाती हैं एक दिन में, उतना ही बावन सौ पचास। तो एक महिला का अगर निकालना चाहें तो क्या करेंगे, सात का भाग दे देंगे, दे दीजिए, सात सते उनचास, उनचास और सात पना पैंतीस, ठीक है। एक महिला एक दिन में इतने कमाएगी। सवाल में कह रहा है सात आदमी तेरह महिलाएं, सात आदमी लगाए हैं और तेरह महिलाएं लगाई हैं, तो बोल रहा है कि टोटल कितना धन कमाएंगे, तो कुछ नहीं करना है, मल्टीप्लाई करके जोड़ देना तो है, जीरो सात पना पैंतीस की पाँच तीन सात एकन सात, तेरह की जीरो, तेरह पंचे पैंसठ की पाँच हतिल छः, तेरह सते इक्यानवे और छः सत्तानवे, जोड़ दीजिए जीरो पाँच पाँच दस, सात तीन दस एक ग्यारह की एक, नौ सात सोलह और एक सत्रह, सत्रह हज़ार सौ रुपये ये लोग कमाएंगे।
सत्रह हज़ार सौ, यानी कि ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लगा लीजिए, देखिए कितना सिंपल सवाल था, कुछ नहीं था, आप अपना बेसिक सा लॉजिक लगा के लगा सकते थे। अगला देखिए प्रश्न नंबर इक्कीस, आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके पच्चीस व्यक्ति किसी कार्य को पंद्रह दिन में समाप्त करते हैं। आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके पच्चीस व्यक्ति पंद्रह दिन में कार्य को समाप्त कर सकते हैं। आगे बोला गया है बीस व्यक्ति दस घंटे प्रतिदिन कार्य करके, बीस व्यक्ति दस घंटे प्रतिदिन कार्य करके इससे दुगने कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे? हमने कहा एक दिन में समाप्त करेंगे, पर कार्य कितना हो गया? दुगने कार्य को, ठीक है, एक कार्य यहाँ तो इसका दुगना दो, बस इसको सोल्व कर लीजिए, काट दीजिए, देखिए किससे कटेगा, पाँच तीो पंद्रह, पाँच दूनी दस, दो से ये चला जाएगा, पचम पच्चीस, पाँच चौके बीस और चार दूनी आठ, दो पंचे दस, दस तिया तीस, तो एक्स बराबर तीस आपका आंसर आ जाएगा। प्रश्न नंबर इक्कीस। प्रश्न नंबर बाईस की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर बाईस देखिए, प्रश्न नंबर बाईस में बोला गया आठ पुरुष प्रतिदिन नौ घंटे कार्य करके, आठ पुरुष प्रतिदिन नौ घंटे कार्य करके, आगे क्या बोला गया, एक कार्य को बीस दिन में समाप्त करते हैं, ये लीजिए बीस दिन में समाप्त करते हैं। सात पुरुष प्रतिदिन दस घंटे कार्य करके, सात पुरुष प्रतिदिन दस घंटे कार्य करके, ठीक है, इससे दुगने कार्य को कितने दिन में, नहीं सॉरी, इसमें क्या बोला गया, हम लोग कौन सा लगा रहे हैं, प्रश्न नंबर बाईस लगा रहे हैं। आठ पुरुष नौ घंटे कार्य करके एक कार्य को बीस दिन में करते हैं, ठीक है, सात पुरुष दस घंटे कार्य करके उस कार्य को कितने दिन में पूरा करेंगे, एक्स मान लीजिए एक्स दिन में पूरा करेंगे, सिंपल सा है, काट दीजिए, दस दूनी बीस, अब सात का जाएगा नहीं तो भाग देना पड़ेगा, आठ नेवा बहत्तर दूनी एक सौ चवालीस बटे सात, यही एक्स की वैल्यू हो जाएगी, तो एक्स को इसमें और भाग दे दीजिए तो यह जाएगा बीस सत्ते एक सौ चालीस, ठीक है, इतने दिन लगेंगे, बीस सही चार बटे सात, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। तो इस तरीके से ये सवाल लग जाएगा। प्रश्न नंबर तेईस, कुछ व्यक्ति एक काम को नब्बे दिन में, कुछ व्यक्ति एक काम को नब्बे दिन में, कुछ व्यक्ति हमने मान लिए एक्स, ये एक काम को नब्बे दिन में करते हैं, अच्छी बात है। यदि पंद्रह व्यक्ति कम हो जाएं, यानी कि एक से व्यक्ति माने थे, अब पंद्रह कहीं चले गए, पंद्रह कम हो गए, कम कर दिए, कम हो गए, दस दिन अधिक लगेंगे, पहले नब्बे दिन लगते थे, अब बोल रहा है कि दस दिन अधिक लगते हैं, यानी कि सौ दिन लगेंगे। बोल रहा है कि आरंभ में कितने व्यक्ति थे, यानी कि एक्स की वैल्यू निकालनी है, काट दीजिए जीरो से जीरो, तो नाइन एक्स बराबर अंदर मल्टीप्लाई करेंगे दस एक्स is equal to एक सौ पचास, एक सौ पचास इधर भेजेंगे, नौ उधर जाएगा, तो कुल मिला के एक्स की वैल्यू आपको निकल के आ जाएगी एक सौ पचास, जो कि प्रारंभ में व्यक्तियों की संख्या है। यही आपका आंसर आ जाएगा एक सौ पचास। चलिए अगला देखिए प्रश्न नंबर चौबीस।
प्रश्न नंबर चौबीस में आपसे पूछा गया है, किसी कार्य को कुछ श्रमिक द्वारा बाईस दिन में पूरा किया जाता है, परंतु तीन श्रमिकों के अनुपस्थित रहने के कारण उसे चौबीस दिन में पूरा किया गया। आरंभ में लगाए गए श्रमिकों की संख्या कितनी है? तो कुछ किसी कार्य को कुछ श्रमिकों द्वारा, हमने कुछ श्रमिक एक मान लिए, कितने दिन में पूरा किया जाता है? बाईस दिन में पूरा किया जाता है। ठीक है, आगे कह रहा है कुछ श्रमिक, किंतु तीन श्रमिक अनुपस्थित रहे, एक श्रमिक थे, तीन अनुपस्थित हो गए, बचे कितने? एक्स माइनस तीन। ठीक है ना, तीन श्रमिक अनुपस्थित रहने के कारण चौबीस दिन में पूरा होता है। ठीक है, चौबीस दिन में हो जाएगा पूरा। बोला गया है आरंभ में कितने सैनिक थे, यानी कि श्रमिक थे, यानी कि एक्स की वैल्यू आपको पता करनी है। इससे पहले वाला सवाल इसी टाइप का था, काट दीजिए इसको, ये आ जाएगा ग्यारह, ये आ जाएगा बारह, तो ये आ जाएगा ग्यारह एक्स, इसको अंदर भेजेंगे तो ये आ जाएगा बारह एक्स और बारह तिया छत्तीस, छत्तीस इधर ग्यारह उधर, तो एक्स की वैल्यू आपके निकल के आ जाएगी छत्तीस, जो कि प्रारंभ में श्रमिकों की संख्या को रिप्रेजेंट करती है। यही आपका आंसर आ जाएगा छत्तीस। चलिए आगे देखिए प्रश्न नंबर पच्चीस, एक छावनी में, ये फिर सवाल रिपीट हो गया जो हमने एग्जाम्पल में हम लोगों ने पढ़ा था, जिसको हमने गलत किया था, ये सवाल गलत है, कुछ मिसप्रिंट था थोड़ा, तो वही सवाल यहाँ पर फिर आ गया है। एक सवाल छावनी में तैंतीस सौ व्यक्तियों के लिए आठ सौ पचास ग्राम प्रति व्यक्ति की दर से बत्तीस दिन का भोजन था। सात दिन बाद कुछ और व्यक्ति छावनी में आ गए, सात दिन तक उन्होंने खाया होगा, अब बचा कितना है? पच्चीस दिन का आपके पास बचा है भोजन। अगर आगे हम सवाल को नहीं पढ़ते हैं तो सात दिन बाद तक हम सवाल को पढ़ रहे हैं, तो सात दिन बाद की बात करें तो सात दिन में तो जो भी खाया होगा वो खाया ही होगा। अब हमारे पास जो खाना बचा है वो कितने दिन का बचा है? पच्चीस दिन का। क्यों? क्योंकि बत्तीस दिन का स्टोर था ना, तो इसको लिख लीजिए। देखिए तैंतीस सौ व्यक्ति थे, तैंतीस सौ व्यक्ति थे और आठ सौ पचास ग्राम प्रति व्यक्ति की दर से क्या था? भोजन था। बत्तीस दिन का सात दिन ऑलरेडी इन्वेस्ट हो चुके, तो कितना बचा? पच्चीस दिन हमारे पास बचे थे। पच्चीस दिन चलता खाना कब? अगर कोई चेंज ना होता, कोई आज आता ना कोई जाता। लेकिन सवाल आगे पढ़ेंगे, सात दिन बाद कुछ और व्यक्ति छावनी में आ गए, पहले तैंतीस सौ थे, अब कुछ और आ गए, यानी कि तैंतीस सौ प्लस एक्स, जो कि एक्स जो है कुछ एक्स्ट्रा आए होंगे, हमें नहीं पता है। हुआ क्या, जब ये आ गए, अब 825 ग्राम प्रति व्यक्ति की दर से, 825 ग्राम प्रति व्यक्ति की दर से खाना जो है सिर्फ सत्रह दिन चला, सिर्फ सत्रह दिन चला। तो बोला गया ये एक्स्ट्रा आप बताइए कि ये व्यक्ति कितने नए आए हैं, एक्स की वैल्यू बताइए, काट दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए सत्रह पना पचासी, पचास हो जाएगा, पच्चीस से काट दीजिए, पच्चीस एकन पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस तिया पचहत्तर, तैंतीस से ये कट जाएगा, ये सौ आ जाएगा, सौ का पचास में करेंगे ये आ जाएगा आपके पास पाँच हज़ार, इधर आ जाएगा तैंतीस सौ प्लस एक्स, तो एक्स की वैल्यू आपको निकल के आएगी सत्रह सौ, जो कि नए लोग आए थे, तो यही आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये रिपीट हो गया सवाल, हम लोग एग्जाम्पल में भी इस सवाल को सोल्व कर चुके हैं। अगला देखिए प्रश्न नंबर छब्बीस, यदि छह समान मशीनें एक निश्चित चाल से, छह समान मशीनें एक निश्चित चाल से ठीक है, एक मिनट में 270 बोतलें बनाती हैं, एक मिनट में 270 बोतलें जो कि हमारा काम हो गया बनाती हैं। इसी चाल से ऐसी ही 10 मशीनें, इसी चाल से ऐसी ही 10 मशीनें, ठीक है, चार मिनट में कितनी बोतलें बनाएंगी, चार मिनट में कितनी बोतलें बनाएंगी, आप कहेंगे एक्स। बस इसको सॉल्व कर लीजिए तो ये कितना हो जाएगा, देखिए इसको काट दीजिए, दो तिया छः, दो पंचे दस और तीन नेम सत्ताईस। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच चौके चार पंचे बीस, बीस नेमा एक सौ अस्सी, तो अठारह सौ आपका आंसर आएगा, अठारह सौ। ठीक है, तो यही आपका आंसर आ जाएगा। अगला देखिए, अगला प्रश्न नंबर बढ़िए, प्रश्न नंबर सत्ताईस। किसी छावनी में 200 व्यक्तियों की भोजन सामग्री तेईस दिन के लिए थी। ठीक है, 200 व्यक्तियों की भोजन सामग्री 30 दिन की थी, 10 दिन बाद 50 व्यक्ति और आ जाने से यह सामग्री कितने दिन के लिए पर्याप्त होगी? 200 व्यक्तियों के लिए सामग्री थी, कितने? 30 दिन की सामग्री थी। ठीक है, अब टोटल यहाँ से आप सामग्री निकाल सकते हैं, आप कहेंगे बिल्कुल निकाल सकते हैं, क्या कैसे? इनका मल्टीप्लाई करके दो तिया छः, छः हज़ार सामग्री थी। ठीक है, हमने टोटल सामग्री निकाल ली। अब सवाल आगे क्या कह रहा है, तीस दिन के लिए थी, वो सॉरी हाँ तीस दिन के लिए थी। ठीक है, आगे पढ़िए, दस दिन बाद, दस दिन बाद, दस दिन तक कितने लोगों ने इस सामग्री को यूज किया होगा? दस दिन तक अगर बात करें तो दस दिन तक दो सौ जो व्यक्ति थे ना, उन्होंने उस भोजन सामग्री का यूज किया होगा। तो कितनी भोजन सामग्री यूज कर ली होगी दस दिन में? तो देखिए दस दिन में कितनी कर ली होगी, दो सौ इंटू दस, यानी कि दो हज़ार ये लोग भोजन सामग्री का यूज कर चुके हैं। आपके पास सिर्फ भोजन सामग्री चार हज़ार अभी बाकी है। तो दस दिन बाद पचास व्यक्ति और आ जाते हैं। अब ये चार हज़ार भोजन सामग्री कितने लोग यूज करेंगे, कितने लोग आ रहे हैं? पचास व्यक्ति और आ जाते हैं। और कितने पहले से व्यक्ति थे? तीस व्यक्ति, सॉरी दो सौ व्यक्ति पहले से ही थे। अब आपके पास टोटल व्यक्ति कितने हो गए? आप कहेंगे दो सौ पचास। तो कितने दिन चलेगी? काट दीजिए जीरो, पच्चीस से इसको काट दीजिए, पच्चीस एकन पच्चीस, पच्चीस छंगा एक सौ पचास, सोलह दिन चलेगी। यही आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो इस तरीके से भी आप इस सवाल को लगा सकते हैं। चलिए अगला सवाल देखिए, प्रश्न नंबर अट्ठाईस की तरफ बढ़ते हैं। पंद्रह गायें नौ दिन में कितनी है? पंद्रह गायें नौ दिन में कितना खाती हैं? सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ किलोग्राम अनाज खाती हैं। अठारह गायें, कितनी गायें हो गई? अठारह गायें। बोल रहा है तीस दिन में कितने किलोग्राम अनाज खाएंगी? सिंपल सा सवाल है, हमने मान लिया एक किलोग्राम अनाज खाएंगी, इसको काट दीजिए, ये आ जाएगा पंद्रह दूनी तीस और नौ दूनी अठारह। तो x की वैल्यू आ जाएगी चार का मल्टीप्लाई जीरो जीरो चार सते अट्ठाईस की आठ, चार दूनी आठ और दो दस, इतना अनाज खाएंगी दस हज़ार आठ सौ किलोग्राम। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। ये प्रश्न नंबर उनतीस लगा लीजिए। प्रश्न नंबर उनतीस देखिए, बोल रहा है सत्रह पॉइंट फाइव मीटर ऊंचे एक ध्वजदंड की परछाई इतनी है, और आगे बोला गया इसी समय पर कितने ऊंचे भवन की परछाई इतनी होगी। तो इसको किसी भी तरीके से आप लगा लीजिए, बिल्कुल एक एक नियम से जैसे सवाल नहीं लगाते थे उस तरीके से आप लगा लीजिए, लग जाएगा। देखिए 17.5 मीटर ऊंचे एक ध्वजदंड की परछाई इतनी है, तो परछाई कितनी है? परछाई जो है 40.25 है, तो उसकी ध्वजदंड की ऊंचाई कितनी होगी? मतलब ये परछाई कब आ रही है उसकी ऊंचाई यहाँ पर रखेंगे, क्योंकि उल्टा करना पड़ेगा। आप चीज़ों को समझ रहे होंगे। 17.5 परछाई इतनी आ रही है जब ध्वजदंड इतना ऊंचा है। जब परछाई हमें एक चाहिए तब कितना होगा? तो आप कहेंगे 17.5 अपान चालीस पॉइंट टू फाइव। ठीक है, अब कंडीशन दी गई है परछाई अट्ठाईस पॉइंट सेवन फाइव है तब, तो आप कहेंगे अट्ठाईस पॉइंट अगर सेवन फाइव परछाई है तो यही इसमें कर देंगे सत्रह पॉइंट फाइव अपान चालीस पॉइंट टू फाइव इंटू अट्ठाईस पॉइंट सेवन फाइव। अब आपको बस इसको आप सोल्व करना रह गया है, आप इसको सोल्व कर लीजिए और इसका आंसर आपको निकल के मिल जाएगा। तो प्रश्न नंबर आपका था उनतीस, तो उनतीस का जो है इसका निकल के आएगा बारह पॉइंट फाइव। इसको सोल्व कर लीजिएगा, इसमें क्या है पॉइंट हटा के काट पीट लीजिएगा, आंसर आ जाएगा बारह पॉइंट फाइव। तो यही था सिंपल सा, कुछ था ही नहीं सवाल में। अगला देखिए प्रश्न नंबर तीस, यदि नौ परीक्षक, यदि नौ परीक्षक पाँच घंटे प्रतिदिन कार्य करके, ठीक है, कुछ उत्तर पुस्तिकाओं को बारह दिन में जांचें, कुछ उत्तर पुस्तिकाएं हमारा काम होगी और बोला बारह दिन में जांचें, जो उत्तर पुस्तिकाएं जिनको जांच रहा वही तो काम इस सवाल के लिए होगा। आगे देखिए, चार परीक्षकों को इससे दुगनी उत्तर पुस्तिकाएं, चार परीक्षकों को इससे दुगनी उत्तर पुस्तिकाएं, ठीक है, तीस दिन में जांचने के लिए, तीस दिन में जांचने के लिए कितने घंटे प्रतिदिन कार्य करना पड़ेगा? तो हमने मान लिया एच घंटे प्रतिदिन कार्य करना पड़ेगा, एक्स नहीं मान सकते क्योंकि ऑलरेडी मान चुके हैं, तो काट दीजिए, ये एक्स से एक्स चला जाएगा। अब इसको काट दीजिए, दो दूनी चार, अब ये आ जाएगा पाँच छक्के तीस, छः दूनी बारह, दो से दो, तो एच की वैल्यू आ जाएगी नौ, एच की वैल्यू नौ निकल के आएगी, यही आपका आंसर आ जाएगा। प्रतिदिन नौ घंटे काम करना होगा, ठीक है। इससे अगर दूनी कापियाँ जांचना चाहता है परीक्षक, तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। तीस सवाल हमारे हो चुके हैं टोटल, इस प्रश्नावली सवाल हैं 58। अगले वीडियो में हम जो 28 सवाल बचे हैं वो कंप्लीट कर देंगे, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा अगर पूरा चैप्टर समाप्त करेंगे तो। इतना ही रखते हैं। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं।